इतने लोगों को नहीं मारना, मारना चाहिए। सोते हुए को कभी नहीं मारना चाहिए। कितना भी बड़ा बैरी क्यों ना हो, कितना ही आपका नुकसान क्यों ना कर दिया हो, लेकिन सोते हुए व्यक्ति को कभी मारना मत, क्योंकि सोते हुए व्यक्ति को मारने वाला महापापी कहलाता है। मत्तम प्रमत्तम उन्मत्तम, कोई मतवाला हो उसको नहीं मारना चाहिए, कोई मूर्ख हो उसको भी नहीं मारना चाहिए, और कोई मदिरा पान करके आपको गाली दे रहा हो तो उसको भी नहीं मारना चाहिए। बालम स्त्रियं जड़म, बच्चे को भी नहीं मारना चाहिए। यहां कोई अपने बच्चे को मारता तो नहीं है? भागवत में लिखा है कि बच्चे को नहीं मारना चाहिए। बालम, ये मैं नहीं कह रहा हूं। कितने लोग अपने बच्चे को मारते हैं? कोई नहीं मारता है, सब बड़े सीधे हैं। अगर कोई मारता भी होगा तो मारना मत अब आगे से, ठीक है? हाँ। और कोई अपने पत्नी को तो कोई नहीं मारता है, क्योंकि वो भी लिखा है स्त्रियम, पत्नी को भी नहीं मारना चाहिए। पत्नी को भी, एक स्त्री को नहीं मारना चाहिए। वह स्त्री चाहे आपकी पत्नी हो, चाहे आपकी बहन हो, चाहे आपका कोई भी हो, स्त्री के ऊपर कभी हाथ नहीं उठाना चाहिए। मूर्ख को कभी नहीं मारना चाहिए। और प्रपन्नम, अगर कोई अपराध किया है आपका और आकर के आपके सामने हाथ जोड़ ले कि बाबूजी मुझसे अपराध हो गया, मुझे क्षमा कर दीजिए, तो उसे भी क्षमा कर देना चाहिए। ये धर्म कहता है। वीरथम भीतम, अगर आप दुश्मन के सामने हैं, आमने सामने की लड़ाई हो रही है और आपका शत्रु निहत्था है और आपके पास हथियार है, बंदूक है, तो भी उसे नहीं मारना चाहिए। पहले उसे हथियार ले आने दो, उसके बाद में लड़ाई करो। ये लड़ाई का धर्म होता था। आज तो तुम चुपके से मारते हैं, अब ऐसे मारना चाहते हैं कि हमारा नाम ना आवे, क्यों? नहीं तो पुलिस पकड़ ले जाएगी। पहले ऐसा नहीं था। पहले अगर आप निहत्थे हैं तो आपका दुश्मन आपके ऊपर वार तब तक नहीं करेगा जब तक आपके हाथ में हथियार नहीं हो जाएगा। ये धर्म था युद्ध का। भीतम, अगर कोई आपसे भयभीत हो गया तो उसे भी नहीं मारना चाहिए। हंते धर्मवित, अगर आप इतने लोगों को मारते हैं तो आप इनको नहीं मारते हैं, आप अपने धर्म को मारते हैं। जिस दिन आपका धर्म नष्ट हो जाएगा उस दिन आपको नष्ट होने में देरी नहीं लगेगी, क्योंकि हम सभी लोग धर्म के सहारे ही जिंदा हैं। अगर धर्म नहीं रहेगा तो हम लोग भी नहीं रहेंगे। इसलिए इतने लोगों को नहीं मारना चाहिए।